हेलो दोस्तों, NCERT SOLUTION में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज के इस सेशन में हम बात करेंगे NCERT के क्लास टेंथ मैथमेटिक्स के SOLUTION के बारे में। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है ट्रायंगल, जो कि चैप्टर नंबर 6 है। तो इस video में हम exercise 6.2 के कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और पिछले वाले video में हम exercise 6.2 के क्वेश्चन को सॉल्व किए थे, तो उस video का लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा बच्चों। तो आज का जो क्वेश्चन नंबर है हम लोग का क्वेश्चन नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि पिछले वाले video में हम क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 3 तक की बात कर लिए थे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, कह रहा है इन द फॉलोइंग फिगर, कह रहा है कि फिगर एक दे रखा है, इस फिगर के अनुसार, और क्या कह रहा है इस फिगर में ये भी देख लेते हैं। कह रहा है कि डी ई जो है ए सी के पैरेलल है, ये जो डी ई है वो ए सी के पैरेलल है, ठीक है। और डी एफ, डी एफ मतलब ये जो डी एफ है वो ए ई के पैरेलल है। तो प्रूफ करना है कि जो बी एफ है divided by B F divided by B E equal to, जो देखिए B F divided by F E equal to B E divided by E C. Okay बच्चों, ये प्रूफ करना है। ये प्रूफ करने के लिए सिंपल सी बात, पहले तो इसमें देखिए पीटी थ्योरम यूज होगा, क्या प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम यूज होगा, इसमें कैसे यूज होगा देखिए। अगर पहले की बात करें तो इसमें क्या होगा, अगर बात करें इन ट्राइंगल ए बी सी में, तो देखिए यहाँ पे डी ई जो है ए सी के पैरेलल है। जब डी ई ए सी के पैरेलल है तो आप कहोगे जो बी डी है डिवाइडेड बाई डी ए के बराबर होगा, ठीक है, सॉरी एक, अ, रेशियो के बराबर होगा। क्या है, बी डी जो है ratio D A equal to जो बी ई होगा रेशियो इसी के बराबर होगा। ये इक्वेशन फर्स्ट, ठीक। ऐसे इसी थ्योरम को, अगर इसी डायग्राम को हम इस डी ई को हटा के डी एफ वाला ले लें, ठीक है, जब डी ई के हटा के डी एफ वाला ले लें तो देखिए यहाँ पे क्या होगा बच्चों, सिंपल सी बात, इस पूरे ए बी ई की बात करेंगे तो जो होगा B D ratio D A equal to B E ratio F E के बराबर होगा। अब इक्वेशन 1 और 2 की बात करें तो राइट हैंड दोनों में इक्वल है। जब दोनों में राइट हैंड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो इससे क्या होता है, प्रूफ होगा, होता है क्या कि B E ratio E C equal to B F ratio F E आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। ठीक है बच्चों, इन दोनों का रेशियो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत से मिलेंगे करने को। ओके, क्वेश्चन नंबर 5 क्या कह रहा है देख लेते हैं। कह रहा है इन द फॉलोइंग फिगर, कह रहा है एक फिगर दिया हुआ है, आपको फिगर दिया होता है या तो नहीं दिया होता तब भी आपको बनाना पड़ेगा बच्चों, ठीक है। ट्राइंगल में तो एक हैसियत है कि अगर फिगर दे दिया तो आप सही है कर लोगे, अगर नहीं दिया तो आपको बनाना पड़ेगा। Okay, in the following figure D E parallel O Q, ये जो डी ई है, ये देखिए डी ई है वो इस ओ क्यू के पैरेलल है, राइट। और एक कंडीशन और दे रखा है, जो डी एफ है, ये जो डी एफ है वो ओ आर के पैरेलल है। तो शो करना है, हमें दिखाना है कि जो ई एफ है, ये जो ई एफ है पूरा ई एफ ये क्यू आर के पैरेलल होगा, ये हमें दिखाना है, ठीक है बच्चों। अगर छोटे से ट्रायंगल की बात करें तो पी ओ क्यू में देख लेते हैं एक बार बच्चों। पी ओ क्यू की अगर बात करें, यहाँ पे ट्रायंगल पी ओ क्यू में देख लेते हैं। अगर पी ओ क्यू की बात करते हैं। जब पी ओ क्यू की आप बात करोगे तो आपको इसमें पता है कि डी ई जो है, ये आपका जो डी ई दे रखा है, ये देखिए जो आपका डी ई दे रखा है ओ क्यू के क्या है, पैरेलल है। तो जो पी ई होगा वो ratio E Q equal to P D ratio O D के बराबर होगा। ओके, ये अगर हम बात करें तो किस थ्योरम से होता है, पीटी थ्योरम। कभी कल आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में पीटी थ्योरम भी पूछ लेता है कि पीटी थ्योरम क्या होता है और इसको प्रूफ भी करिए। ठीक है बच्चों, तो पीटी थ्योरम का प्रूफ भी आता है। ओके, अगर हम बात करते हैं सेकेंड वाले ट्रायंगल में, सेकेंड वाले ट्रायंगल में यही काम होगा। अगर बात करते हैं इस, इस वाले ट्रायंगल की, जब इस वाले ट्रायंगल की बात करेंगे बच्चों तो क्या होगा, सिंपल सी बात, जैसे कि आपकी बता दें P F, P F divided by F R equal to F R equal to P D divided by D O. अब देखिए यहाँ पे आपको बच्चों लेफ्ट हैंड जो, सॉरी राइट हैंड जो होगा आपस में, यहाँ पे देखिए राइट हैंड दोनों का सेम है। जब राइट हैंड सेम है तो लेफ्ट हैंड भी क्या होगा, सेम होगा। अब जब लेफ्ट हैंड सेम है तो लेफ्ट हैंड का रेशियो भी मिल गया। जब लेफ्ट हैंड का रेशियो मिल गया तो आप कह सकते हो कि जो आपका ये इक्वेशन बना और ये जो आपका इक्वेशन कह भी रहा है कि ई क्यू ई एफ जो है क्यू आर के पैरेलल है, converge of the basic proportionality theorem. ठीक है, ये पीटी तो पीटी थ्योरम भी आता है या तो इसको सीपीटी थ्योरम भी कहते हैं, कन्वर्ज ऑफ बेसिक। ठीक है, या तो पीटी। ठीक है, तो ये दो थ्योरम आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आते भी हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, कह रहे हैं इन द फॉलोइंग फिगर, कह रहे हैं एक फिगर है A B and C are the point O P O Q O R. देखिए ओ पी ओ क्यू और ओ आर, ये आपके पॉइंट दे रखे हैं और दे रखा है कि प्रूफ करिए कि such that A B parallel P Q and A C parallel P R, ये भी दे रखा है। सच that respectively सब चीज़ें दे रखी हैं। तो हमें प्रूफ करना है कि बी सी जो है पैरेलल होगा क्यू आर के, जो बी सी होगा पैरेलल, ये जो लाइन होगी बी सी ये क्यू आर के पैरेलल होगा, ये हमें प्रूफ करना है। देखिए बच्चों सारा क्वेश्चन इसी बेस पे आधारित है, पीटी थ्योरम पे, प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम इसी पे आधारित है और ये क्वेश्चन इस पे बहुत आता है। ठीक, बस बदल देता है, ट्रायंगल चेंज कर देता है, रेशियो चेंज कर देता है, वैल्यू चेंज कर देता है और उसी पे क्वेश्चन करने को मिलता है आपको। ओके, अगर सॉल्यूशंस की बात करें तो सॉल्यूशंस बहुत ईजी है। इसमें फिर हम वही यूज करेंगे पीटी थ्योरम। इस ट्रायंगल को बनाया, फिर ये दो ट्रायंगल ले लिया, कौन सा ट्रायंगल, पी ओ क्यू में ले लिया। जब पी ओ क्यू की बात करेंगे तो इसमें क्या होगा, देखिए ए बी किसके पैरेलल है आपके, पी क्यू के पैरेलल है, तो क्या होगा condition, O A divided by A P, O A divided by A P equal to O B divided by O K. ये क्या basic proportionality theorem, PT theorem. फिर दूसरे साइड की ट्रायंगल की बात करेंगे, अब दूसरे साइड की बात करेंगे तो जो ए सी है पी आर के बराबर है, तो सिंपल सी बात O A equal to A P O C और इसको डिवाइडेड बाई ओ आर, ये होगा। ठीक है, देखिए ओ ए by O P equal to O C divided by C R. ये इक्वेशन आपका बना। अब देखिए यहाँ पे लेफ्ट हैंड जो वैल्यू है दोनों की सेम है। जब लेफ्ट हैंड वैल्यू सेम है तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकेंड से अगर बात करें तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड ये दोनों वैल्यू जब सेम तो ओ बी जो रेशियो होगा, ये जो ओ बी का जो रेशियो होगा आपके बी क्यू के sorry O B ratio B Q, sorry O B ratio B Q equal to O C O C ratio C R के बराबर होगा। और जब ये आपस में देखिए रेशियो के प्रोपोर्शनलिटी की साइन लगा रहे हैं, मतलब पी टी का थ्योरम प्रूफ कर रहे हैं, तो आप कहोगे जो बी सी पैरेलल किसके हैं, क्यू आर के हैं, ठीक है, इस थ्योरम के जरिए। तब क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है बच्चों, देख लेते हैं। कह रहा है कि using the basic PT theorem, use करना है पीटी थ्योरम का। देखिए proportionality theorem, prove that a line draw through the mid point of the one side of the triangle parallel to the another side bisect the third side, recall that you have the proof that it class ninth. ये क्लास नाइन्थ में रिकॉल करने के लिए कह रहा है, इसको प्रूफ किया गया है क्लास नाइन्थ में। ओके, अगर हम बात करते हैं इस चीज़ को, थ्योरम को, मिड पॉइंट थ्योरम की बात करेंगे, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है mid point theorem. Mid point theorem आपका एसएससी बोर्ड में भी है, cbse बोर्ड में भी है, सारे बोर्ड में आपको मिलेगा और UP Board में तो मिलना ही मिलना है। ठीक, अगर बात करें इस फिगर का, कह रहे consider the figure in which P Q is a line, P Q एक लाइन सेगमेंट है, draw through the mid point P and Q. किसका, जो पी है वो ए बी का मिड पॉइंट है और जो क्यू है ए सी का मिड पॉइंट है। तो पी क्यू जो पैरेलल है बी सी के पैरेलल हो गया, जो पी क्यू है बी सी के पैरेलल हो गया। तो बाय यूजिंग पी टी थ्योरम हमने प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम यूज किया, और जब यूज किया तो क्या हो जाएगा, A Q divided by Q C equal to A P divided by B P. ठीक, अब देखिए ए पी और बी पी क्या हो जाएगा, आपस में बराबर हैं, क्योंकि P is the mid point. जब P is the mid point है तो ए पी जो होगा आपके बी पी के बराबर होगा। जब ए पी बी पी के बराबर हो जाएगा तो दोनों आपस में कैंसिल आउट, तो ए क्यू और ratio Q C equal to one ratio one हो जाएगा। तो यहाँ पे ए क्यू जो है क्यू सी के बराबर हो जाएगा। तो कहोगे Q is the mid point of A C, मतलब यहाँ पे एक पॉइंट पी जो मिड पॉइंट दे रखा है, हमें ये वाला प्रूफ करना था क्यू क्या है, एक मिड पॉइंट है। तो इस चीज़ को हमने यहाँ पे देखिए प्रूफ कर दिया। ओके बच्चों, अब क्वेश्चन नंबर एट्थ क्या कह रहा है देख लेते हैं ध्यान से। कह रहा है using converse of a basic proportionality theorem prove that the line joining the mid point of the any two sides of the triangle is parallel to the third side, recall ninth. फिर ये भी नाइन्थ को रिकॉल कर रहा है, सिंपल सी बात, थ्योरम सेम है, अब हमें प्रूफ करना है कि इसके बराबर है और ये क्या है, एक दूसरे के पैरेलल है। देखिए यहाँ पे फिर हमने क्या किया, एक ट्राइंगल कंसीडर किया। कंसीडर करने के बाद यहाँ पे दे भी दिया P Q the line segment joining the mid point and P and Q.
पी और क्यू मिड पॉइंट है। अब यहाँ प्रूफ करना हमें कि ये जो पी क्यू है वो बी सी के पैरेलल है, ठीक है। Q of the A B and A C respectively, right. जो पी है ए बी का मिड पॉइंट और ए सी में का मिड पॉइंट जो है क्यू है। तो A P equal to B P, A P equal to B P और A Q equal to Q C के बराबर हो जाएगा। अगर ये सब दोनों आपस में एक एक के रेशियो के बराबर हैं तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। देखिए ये भी एक एक के रेशियो के बराबर है, ये भी एक के बराबर होगा। तो देखिए यहाँ पे दोनों का राइट हैंड बराबर है तो लेफ्ट हैंड भी क्या होंगे, बराबर होंगे। अगर दोनों आपस में जब रेशियो के बराबर हो गए तो तब ये कहता है कि पी क्यू क्या होगा, बी सी के पैरेलल होगा। क्यों? क्योंकि पी टी थ्योरम के अकॉर्डिंग। ओके बच्चों, पी टी थ्योरम के अकॉर्डिंग ये दोनों आपस में क्या होंगे, एक दूसरे के पैरेलल होंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है ए बी सी डी ट्रेपेजियम। अब ट्रेपेजियम क्या होता है बच्चों? ये ट्रेपेजियम वो होता है, ट्रेपेजियम एक आपका पैरेललोग्राम मतलब तो क्वाड्रेटर भी कह सकते हो, उसमें होता है, और उसमें एक ट्राइंगल भी बने होते हैं। देखिए ट्रेपेजियम ट्राइंगल भी बना है, ठीक, ट्राइंगल बना तो इसको ट्रेपेजियम कहते हैं। इन विच ए बी, यहाँ देखिए कंडीशंस क्या दे रखा है क्वेश्चन में कि जो ए बी पैरेलल है डी सी के, जो ए बी है डी सी के पैरेलल है, and its diagonal intersect each other the point O, so that A O जो होगा बी ओ के, ए ओ जो होगा, देखिए बच्चों जो ए ओ होगा बी ओ के रेशियो के इक्वल किसके बराबर होगा, सी ओ रेशियो डी ओ के रेशियो के बराबर होगा। यहाँ पे हमने एक लाइन ड्रॉ कर दिया क्या, ई एफ। इस क्वेश्चन में, इस फिगर में फिगर दिया नहीं, हमें फिगर अलग से बनाना होगा, नहीं तो अगर फिगर दिया तो लिखा था इन द फिगर या अकॉर्डिंग द फिगर, ठीक है। अब यहाँ पे फिगर नहीं दिया तो पहले हम फिगर एज्यूम करेंगे उस टाइप का, जैसे जैसे क्वेश्चन में बोल रहा है वैसे वैसे फिगर बनाएंगे। ओके, अब यहाँ पे फिगर बन भी गया तो ई और एफ एक लाइन भी पॉइंट हमने ड्रॉ कर लिया, और ओ क्या एक मिड पॉइंट है इन दोनों का। अगर बात करें सच डैट एक ट्राइंगल बन रहा है ए डी सी, देखिए ए डी सी एक लंबा सा ट्राइंगल बन रहा है बच्चों। जब ट्राइंगल बना तो इसमें आप कंडीशंस फुलफिल करें और पीटी थ्योरम लगाएं। और यहाँ पे कह भी रहा है कि ई ओ जो है सी डी के पैरेलल है, जो ई ओ है वो किसके पैरेलल है, सी डी के। जब पैरेलल तो सीधा थ्योरम यूज करें, पीटी थ्योरम। जब पीटी थ्योरम यूज करते हैं A E ratio A E ratio E D equal to A O ratio O C के बराबर होगा, जो कि क्वेश्चन नंबर हमने फर्स्ट मान लिया इसको। इस ट्राइंगल की बात किया हमने बच्चों। अब ऐसे ही हम दूसरे ट्राइंगल की बात कर लेते हैं। अब ए बी डी की बात कर लेते हैं। पहले हमने किसके बात किया था, ए डी सी की बात किया था, अब हम लोग ए बी डी की बात कर लें। और इसमें एक चीज़ तो कॉमन होगा, वही चीज़, और जब कॉमन होगा तो इक्वलिटी दिखा के प्रूफ करेंगे। यहाँ पे देखिए जब प्रूफ किया तो इक्वेशन वन और टू को जब इक्वल दिखाया, देखिए same to same P T theorem use करके निकाला, जब ए और टू को दिखाया था, ये जो A O divided by O C equal B O divided by O D के जब बराबर हो जाएगा तो कहोगे देखिए आपस में दूसरे के क्या है, इक्वल है। देखिए रेशियो यही तो प्रूफ करना था मुझे, मुझे यही तो प्रूफ करना था, और देखिए लास्ट में वही प्रूविंग निकल आई, क्योंकि यहाँ पे इक्वेशन बना के दिखाना पड़ेगा, दोनों ट्रायंगल में एक चीज़ तो कॉमन होनी चाहिए, वही चीज़ कॉमन हुई और उसको हमने इक्वल दिखा के प्रूफ कर दिया यहाँ पे। ओके बच्चों, देखिए यहाँ पे A E divided by E D, देखिए A E divided by E D दोनों में लेफ्ट हैंड बराबर तो राइट हैंड भी आपस में बराबर होंगे, जब राइट हैंड बराबर होंगे तो हमारा जो प्रूफ करना तो निकल आया। ठीक, अब हम क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है, कह रहा है डायगोनल ऑफ अ क्वाड्रेटरल, कह रहा है एक डायगोनल है किसी क्वाड्रेटरल का, और O B C D intersect the other point. देखिए A B C D is the intersect of the other point O, such that proof करना है सेम टू सेम कंडीशन और शो that trapezium. अब वो सब चीज़ें दे रखी है, अब हमें क्या प्रूफ करना है, अब हमें बताना है कि एक ट्रेपेजियम है। जैसे पिछले वाला क्वेश्चन इनवर्स कन्वर्स की बात करते हैं बच्चों, कन्वर्स की बात करते हैं, कन्वर्स का क्या कहता है, देखिए अब हमारा ये क्वेश्चन दे रहा था कि ट्रेपेजियम एक है, अब हमें ये कंडीशन फुलफिल करना है। अब हमें ये चीज़ दे रखी है और दे रखा है कि एक ए बी सी डी एक ट्रेपे, एक क्वाड्रेटरल है, ठीक है, और हमें प्रूफ करना है कि ये ट्रेपेजियम में जो चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। अब हमें ये प्रूफ करना है कि अब सीधा कन्वर्ज है, कन्वर्ज का मतलब let us consider the following figure of the given question के अनुसार एक फिगर हमने कंज्यूम किया, और कंज्यूम करने के बाद सीधा एक ऐसे ही एक लाइन ड्रॉ करेंगे। जब ड्रॉ करेंगे तो कंडीशन सीधा सी बात बच्चों, जब पैरेलल दिखाएगा तो आप कहोगे कि जो ई ओ है वो डी सी के पैरेलल है, राइट। देखिए अगर ए बी टी की बात करते हैं यहाँ पे बच्चों, देखिए यहाँ पे अकॉर्डिंग टू फिगर की बात करें, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो भी आप कह लो, इसके अनुसार अगर बात करें तो A B D, A B और डी, ये आपका एक ट्रायंगल है। इसमें जो ओ ई है वो किसके पैरेलल है, ए बी के। जब इसके पैरेलल है तो बाय पी टी थ्योरम आप कह सकते हो A E divided by E D equal to B O divided by O D के बराबर होगा। इक्वेशन 1 इसको बना लेते हैं। ओके बच्चों, अब इसी के अनुसार अगर बात करें कि how ever it is given और दे भी रखा है क्वेश्चन में, ये दे रखा है A O divided by O C equal to O B divided by O D. यहाँ पे देखिए राइट हैंड दोनों में बराबर है, जब राइट हैंड बराबर है तो लेफ्ट हैंड भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो क्या कंडीशंस मिली बच्चों हम लोग को, यहाँ पे देखिए मिला A E divided by E D equal to A O divided by O C, ठीक है, ये मिल गया। जब ये मिल गया तो कह, कह सकते हो आप कन्वर्ज सीपीटी थ्योरम से कह सकते हो आप लोग कि जो ई ओ होगा, जो ई ओ होगा वो आपको किसके पैरेलल होगा, डी सी के पैरेलल होगा, और जो ए बी भी होगा वो किसके पैरेलल होगा, डीसी के, सिंपल सी बात। और ओ ई के भी पैरेलल होगा। देखिए बच्चों भैया ये इसके पैरेलल है, इस फिगर में देखिए सिंपल सी बात, ये वाला टर्म इसके पैरेलल है और हमने अभी प्रूफ कर दिया सीपीटी थ्योरम से कि ये जो है इसके थ्योरम इस, इस डीसी के पैरेलल है, और जब ये इसके पैरेलल है तो ये भी इसके पैरेलल होगा कि नहीं होगा, देखिए प्रूफ हो गया। और जब ये दोनों आपस में एक दूसरे के पैरेलल हैं तो एक ट्रेपेजियम बना रहा है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे एक ट्रेपेजियम बना रहा है, सिंपल सी बात। देखिए ऐसे क्वेश्चन आता है, या तो रिवर्स में आएगा या तो कन्वर्ज में आएगा, तो सीधा उसके जैसा आएगा, ठीक है। तो बच्चों इसी क्वेश्चन के साथ ये एक्सरसाइज कंप्लीट होता है। फिर हम नेक्स्ट video में मिलेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर बच्चों।